Fer Fer Sarup Jo Nirkhiye नैना होए नहीं तृप्त। मोमिन दिल अर्श के या लिखी ताले ए निस्बत। प्राणेश्वर अक्षरातीत ने महामती जी के धाम हृदय में विराजमान होकर हमारे लिए चितवनी की जो अनमोल विधा दी है, उसकी गरिमा का हमें एहसास नहीं है। क्या कह रहे हैं? Fer Fer Sarup Jo Nirkhiye नैना हो होए नहीं तृप्त। बार बार राज्य के स्वरूप को यदि आप देखते हैं तो भी नेत्र तृप्त नहीं होते हैं। कहने के लिए तो ये लग रहा है कि बहुत छोटी सी बात है, किंतु यह बात उस अवस्था की है जब हमारी आत्मा हद बेहद को छोड़कर परात्म का श्रृंगार सजकर मूल मिलावे में पहुंचती है और राज्य के नख से सिख तक की शोभा को देखने लगती है। होता क्या है, हम सुंदर साथ आधे घंटे एक घंटे बैठते हैं, एक झलक देख लिया, चरण कमल ऐसा है, मुख कमल ऐसा है, ऐसा है, ऐसा है। और क्योंकि ऑफिस भी जाना होता है, कई काम करने होते हैं, कई लोगों से मिलना जुलना होता है, तो एक घंटे में पूरी कर लेते हैं, बहुत करते हैं, दो घंटे कर लेते हैं। लेकिन यह अवस्था किसकी है? उस महामती जी की, जिसके हृदय में धाम, जिसके धाम हृदय में स्वयं अक्षरातीत अपना आसन जमा कर बैठ गए हैं। बैठे तो सबके हृदय में है, लेकिन एक निद्रा का आवरण है। जैसे सूरत में तो हीरे का बहुत व्यापार होता है, लेकिन आप जानते हैं कि जब उसको तराशा जाता है, साफ किया जाता है, तब उस, उसकी कीमत आंकी जाती है। जमीन में से खोद करके सीधे आप ले जा करके बेचेंगे तो उसकी कीमत नहीं होती है, बिना उसकी कचाई, कटाई छटाई के। उसी तरह से परम धाम की आत्मा किसी अनपढ़ के अंदर भी होती है, झोपड़ी वाले के अंदर भी होती है, समाज का जो तिरस्कृत व्यक्ति है उसके अंदर भी होती है। कोई नहीं जान सकता। हाँ, उसकी एक ही पहचान होती है कि उसके अंदर अटूट ईमान होता है और अटूट Prem होता है राज्य के लिए। इस और ईमान से थोड़ा बहुत एहसास हम कर सकते हैं कि इस तन में परम धाम की आत्मा है, लेकिन ये वास्तविक ज्ञान के मूल स्वरूप को होता है।
जिसे देखा जाए जीव सृष्टि में भी बहुतेरों के पास ईमान होता है। हम तो सुंदर साथ कहलाते अवश्य हैं, लेकिन ईमान के मामले में हम संसार वालों से कई बार बहुत पीछे हो जाते हैं। यदि हमारी माया की कोई चाहत पूरा नहीं होती तो हमारे कितने सुंदर साथ हैं जो राज्य से निष्ठा ही तोड़ लेते हैं, या सोचते हैं कि कहीं और से काम हो जाए तो करवा लें। देवी देवता भी कर देते हैं तो हमें क्या क्या कष्ट है। लेकिन आप संसार के लोगों को देखिए, सबकी बात छोड़िए, उन मुसलमानों को देखिए, अल्लाह के नाम पर अपने प्राण देने के लिए तैयार होते हैं, भले ही दूसरों को मारना पड़े। वो लड़ते किस लिए हैं? उनको मालूम है कि मैं आतंकवादी बनूंगा तो एक दिन मारा जाऊंगा, लेकिन अल्लाह के नाम पर, कुरान के नाम पर मरने मारने को तैयार होते हैं। वैसे ये पाप का मार्ग है, फिर भी सोचिए तो अपने शरीर में बम बांध करके और दूसरों को खत्म करना कि ये अल्लाह का काम है, Hindu भाइयों में कहाँ ये त्याग हो सकता है? जैसे कि मैंने कहा, ज्ञानपीठ की स्थापना जब की गई थी, सोचा गया था कि हाँ सैकड़ों बच्चे आएंगे, विद्वान बनेंगे, वाणी फैलेगी। तो अधिकतर बच्चों को तो उनकी माताओं ने, उनके बहनों ने चुपके से बुला लिया और आईएएस आईएएस में भर्ती के लिए घरों घर कुछ बच्चे तो जुनून में छिप करके भागते हैं, कुछ घर वाले भी खुश होते हैं कि चलो मेरा बेटा इस्लाम के काम आया। परमधाम की ब्रह्मसृष्टि कहलाने वाले सुंदर साथ का जो समूह है वो तो ईमान में भी पीछे है। आप देखिए, सीरिया भाग करके जाना, केरला से भाग करके गए हैं, उत्तर प्रदेश से भाग कर गए हैं, दुनिया के कितने हिस्सों से भाग भाग कर गए हैं। पुलिस पकड़ती है तो भी वो नहीं मांगते। कैसा जुनून है! ईमान तो है, उनके ईमान की दाद देनी होगी। इश्क की बात यदि की जाए तो देखिए, परमात्मा को पाने के लिए दुनिया के लोगों ने कोई हेम गले अग्नि जले भैरव करवत ले, अपने शरीर को आरे से चिरवाया, पहाड़ों से छलांग लगाया, बर्फों में गल गए। आज भी हिमालय की बर्फ में जाएंगे तो कितने साधु महात्मा मिल जाएंगे जो बर्फीले चोटियों में नग्न होकर के भी ध्यान कर रहे हैं। हम सुंदर साथ को परम धाम की वाणी मिली है, लेकिन हमने क्या किया है? ठीक है, जैसे कोई आईएएस का लड़का होता है, वो कम नंबर भी लाता है तो इंटरव्यू में उसको अच्छे नंबर देकर आईएएस बना दिया जाता है, क्योंकि वो आईएएस का लड़का होता है। मूल संबंध के कारण हमें परम धाम मिल जाएगा, लेकिन यदि संसार की परीक्षा की बात की जाए तो हम लोग अभी बहुत पीछे हैं। इश्क के मामले में भी हम कहीं ना कहीं पीछे हो जाते हैं। हमसे अच्छे तो दुनिया के, और कई बार मैंने चर्चा में वर्णन किया है लव वर्ड्स का, एक जोड़ा दूसरे के बिना जी नहीं पाता। हम तो राज्य के बिना 400 साल से रह रहे हैं। और देखिए, चितवनी की जो ऐसी विधा जिसमें राज्य वर्णन कर रहे हैं महामती जी के धाम हृदय से। Fer Fer Sarup Jo Nirkhiye, Fer Fer Sarup को जो निरखिए, जो निरखिए का तात्पर्य, यदि आप राज्य के श्रृंगार को बार बार देखते हैं तो नेत्रों की तृप्ति नहीं होती है। इच्छा क्या करती है कि देखते ही रहूं, देखते ही रहूं। ये किसके लिए है? उन परमहंसों के लिए जिनका दो घंटों से काम नहीं चलता, चार घंटे बैठे हैं, छह घंटे बैठे हैं, बैठे हैं तो बैठे हैं। कई हठयोगी होते हैं छह छह दिन बैठे रह जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनमें लगन होती है। हमारे समाज को जागने के नाम पर एक सुला दिया गया, उत्साह वर्धन नहीं किया गया कि नहीं तुम परमधाम की ब्रह्मात्मा हो, तुम असंभव को भी संभव कर सकती हो। अभी मैंने कई बार भी इस बात को मंचों पर भी कहा है कि एक व्यक्ति जयदयाल गोयन्दका आता है बर्मा से, पूरी दुनिया में विपश्यना के चार सौ केंद्र बना देता है। उसमें अनुभव क्या होता है? निराकार का अनुभव होता है। और निराकार के अनुभव को पाने के लिए संसार के लोग कहाँ से कहाँ भटकते, भाग करके जाते हैं। हम सुंदर साथ चितवनी को किनारे कर दिए, केवल कर्मकांडों की होड़ लेकर के बैठ गए। और वैसे तो गुजरात में गरबे की धुन चलती है। सुंदर साथ के मन में एक बात आती है, क्या नुकसान है? चितवनी करें वो भी राज्य की, दीपक जला लेते हैं वो भी राज्य के, नाच लेते हैं, आखिर क्या वो रिझाना नहीं है? माला फेर लेते हैं तो वो भी तो रिझाना ही है, है तो। नर्सरी में भी कोई पढ़ने जाता है तो वो भी कहता है कि मैं पढ़ता हूँ, कॉलेज में पढ़ने वाला कहता है कि मैं भी पढ़ रहा हूँ, पीएचडी करने वाला कहता है कि मैं भी पढ़ रहा हूँ। पढ़ तो सर सभी रहे हैं, लेकिन नर्सरी करके कोई पढ़ाई बंद कर दे और सोचे कि मैं पूरी तरह शिक्षित हो गया हूँ, मुझे आईएएस बना दिया जाए तो क्या वो पद मिलेगा? यदि राज्य को पाना है, प्रत्यक्ष देखना है, प्रत्यक्ष बातें करनी है, प्रत्यक्ष उनके दिल में समाना है, तो चितवनी के सिवा कोई रास्ता नहीं। अब ये बहाना नहीं चल सकता। चलो पांच बार तारतम्य मंत्र पढ़ लिया, पांच चौपाई पढ़ ली, चरणामृत प्रसाद ले लिया, ये तो उस युग की बातें हैं जब शिक्षा का प्रचार नहीं था, संसाधन नहीं थे। आज हमारे पास सब कुछ है और हमें परम धाम का वह अनमोल ज्ञान मिल गया है जिसके द्वारा हम सारे संसार को बता सकते हैं कि संसार के लोगों, तुम अपने अपने सांप्रदायिक मतों को लेकर क्यों लड़ झगड़ रहे हो कि परमात्मा कहाँ है, कैसा है। तुम्हारे ग्रंथों से हम बता सकते हैं कि तुम्हारे Veda में क्या लिखा है, उपनिषद में क्या लिखा है, दर्शन शास्त्रों में, संत वाणी में क्या लिखा है, कुरान बाइबल में क्या लिखा है, ये हम तारतम्य ज्ञान के प्रकाश में बता सकते हैं। लेकिन अभी चार सौ वर्ष व्यतीत हो गए हैं श्री मिहिराज जी के तन के अवतरण के, ज़्यादा हो गए।
सोलह सौ अड़तीस से जोड़ा जाए तो बहुत समय होता है। किंतु इसके बाद भी हमारा समाज एक शिथिलता जैसी अवस्था में सोया हुआ है। सारा संसार आगे बढ़ रहा है, हम आगे थोड़ा बहुत अब बढ़ना शुरू किए हैं, वो भी कछुए की गति से। जैसा होना चाहिए वैसा नहीं है। कारण क्या है? ज्ञान और प्रेम ये दो मार्ग हैं जो किसी भी समाज के प्राण होते हैं। ज्ञान को हटा दीजिए तो प्रेम नहीं रहेगा, प्रेम को हटा दीजिए तो वार्ता वाणी का ज्ञान नहीं रहेगा। और जब ईश्वरीय सृष्टि के तीस तीस वर्ष बीतते हैं, सत्रह सौ पचहत्तर के बाद, विक्रम संवत सत्रह सौ पचहत्तर के बाद जीव सृष्टि का राज्य होता है, सत्तर साल तक चलता है, अठारह सौ पैंतालीस तक, विक्रम संवत अठारह सौ पैंतालीस तक। उसमें केवल कर्मकांड थोप दिया गया। और आजकल तो एक जगह ऐसा हमें जाना पड़ा था गोधरा के पास, कई सुंदर साथ को तारतम तक याद नहीं था। अब सोचिए, अभी भी हमारे समाज में कुछ सुंदर साथ ऐसे होंगे जिनको तारतम की छह चौपाई तक याद नहीं होगी। तो उस समाज से क्या ऐसा कर सकते हैं कि वो समाज परमधाम को देखेगा और संसार को देखने का द्वार खोलेगा? बीतक में तो कहा है, वाणी तो कहती है आप देखो औरों को दिखाओ, लेकिन ये तो तब होगा जब समाज को उस सांचे पर ढाला जाएगा। इसके लिए एक तरफ रूढ़िवादी समाज की मान्यताएं हैं, आलस्य में डूबे हुए समाज की मान्यताएं हैं कि हम ये कर लेते हैं तो क्या नुकसान है, ये भी तो राज्य का ही नाम है, बहुत अच्छी बात है। आप राज्य के सामने नाचिए, कूदिए, गरबा कीजिए, आप राज्य को रिझाने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन यह सोचिए ये बहिर्मुखी उपासना है। आपके हाथ पैर थिरक रहे हैं, आप मुख से गा रहे हैं, मनोरंजन हो रहा है, उसी को आपने सब कुछ मान लिया। लेकिन जब तक शरीर से संसार से परे नहीं होंगे, जो मूल स्वरूप है अपने जाको कहिए परात्म, सो परात्म संग लेके विलसिए संकसम। परात्म को संग लेने का तात्पर्य क्या है? परात्म के श्रृंगार का भाव लेना। आपको ये मिट्टी का तन न दिखे, आप कितने वर्ष के हैं, क्या कर रहे हैं। जब आप शरीर को भूल जाएं, संसार को भूल जाएं, आपकी सुरता अपने अंदर बैठे हुए संसार को भी भूल जाए। एक तो बाहर का संसार है, आंखें जब खोलते हैं तो बाहर का दृश्य दिखाई देता है, आंखें बंद कर लेते हैं तो अंदर में जो हमारे चित्त में लाखों जन्मों का संस्कार संसार है, उसके संस्कार उभरने शुरू होते हैं और मन हमारा उस संसार के पीछे भागने लगता है। जब तक बाहर के संसार को और अंदर के संसार को छोड़ेंगे नहीं, तब तक हम अपने स्वरूप में स्थित नहीं हो सकते हैं। चितवनी में बस इतना ही करना होता है। जैसे अब अभी पृथ्वी परिक्रमा हुई थी, तेज धूप थी, तेज धूप में भी सुंदर साथ परिक्रमा कर रहे थे। लेकिन चितवनी में तो आप अपने वातानुकूलित कक्ष में भी बैठ सकते हैं। शरीर और संसार से परे ही होना होता है, कोई दौड़ना धूपना नहीं है। परिक्रमा में थकान है, गरबा में थकान है, लेकिन चितवनी में कोई थकान नहीं। आपका कुछ पैसा भी नहीं लगना है। आप नारियल चढ़ाएंगे तो भी पच्चीस रुपये लगेंगे, आप भोग चढ़ाएंगे तो भी कुछ पैसा लगेगा, आरती करेंगे तो भी एक चम्मच घी तो लग ही जाएगा। लेकिन चितवनी में तो राज्य आपसे एक तिनका भी नहीं मांगते। बस क्या चाहते हैं कि इधर से नजर हटाकर मेरी तरफ देखो। हम राज्य को देखना ही नहीं चाहते, इससे बड़ा गुनाह क्या होगा? आप बताएं, इतनी बहनें बैठी हैं, माताएं बैठी हैं, आप अपने पतियों, आपके पतिदेव आ जाएं और आप दरवाज़ा बंद कर लो और कहें कि आपका भोजन बनाकर रख दिया है, बहुत बढ़िया छप्पन भोग बनाए, आप खा लीजिए। वो क्या करेंगे? कहेंगे कि भाई सामने आकर बातें करो। आप कहते कि नहीं, मेरे पास अभी समय ही नहीं है, आपको भोजन ही तो चाहिए। आप भोजन करते हैं, भोजन करा दिया तो वही तो प्रेम नहीं हुआ। आप राज्य के सामने भोजन रख देते हैं, सब कुछ कर लेते हैं। राज्य क्या चाहते हैं? रो नैनो दीदार कर, आत्मा के चक्षुओं से देखिए। रूह जुबां हक सो बोल, आत्मा की जीवा से बातें कीजिए। रूह नैनो दीदार कर, रूह जुबां हक सो बोल, रूह कानों बातें सुने। आत्मा के कानों से उनकी बातें सुनिए कि राज्य का क्या रहे। राज्य आपसे बातें करते हैं, आपकी बातें सुनते हैं और आपको दीदार देने के लिए यदि आप चलने की कोशिश करते हो दौड़ते हैं, और यदि आप खड़े होकर प्रतीक्षा करते हैं तो चल करके आते हैं। और अष्टपहर चौसठ घड़ी दीदार देने के लिए आपके दिल में आकर के बैठे हैं। जैसे कोई घर में आकर के बैठ जाता है बिना बुलाए, जैसे कहते हैं ना, मान न मान मैं तेरा मेहमान, वैसे ही राज्य है। संसार के देवी देवताओं को तो बुलाना पड़ता है, राज्य को बुलाना भी नहीं पड़ता। कीर्तन में एक प्रकरण आता है, उसमें कहा नित्य प्रते आंगंडे उभो। ब्रज है, प्रश्न है, प्रसंग है ब्रज का, घटित कहाँ होगा? जागनी ब्रह्मांड में। गोपियां कहती हैं, उलाहना देती हैं कि कन्हैया तूने हमें को परेशान कर रखा है, तो बिना बुलाए नित्य प्रत्यय आंगन उभो, तू हमारे आंगन में आकर के खड़ा हो जाता है। जागनी के ब्रह्मांड में क्या है?
यदि आपकी आंखें खुली रहेंगी तो आपकी आत्मा के धाम हृदय में राज्य प्रतिदिन आते हैं, आते ही नहीं, वहीं बैठे रहते हैं, एक झलक दिखा देते हैं। लेकिन यदि हम आंखें बंद किए रहे हैं, देखना ही नहीं चाहे तो उसके लिए राज्य क्या करेंगे? और ऐसा ही हम कर रहे हैं, हमारी आंखें बंद हैं, अंदर की भी और बाहर की भी। श्री महामती जी की आत्मा ने रास ग्रंथ में इसमें बहुत बड़ा उलाहना दिया है कि अंधे की तो अंदर की आंखें खुली होती हैं, लेकिन पर हमने न बाहर न अंदर, हमारी आंखें न अंदर की खुली हैं न बाहर की खुली हैं। इसका असर क्या? बाहर की आंखें खुली होती तो महामती जी के धाम हृदय में विराजमान अक्षरातीत को पहचान लेते, और अंदर की आंखें खुली होती तो ये भी पहचान कर लेते कि हमारी आत्मा के धाम हृदय में शहरक से नजदीक वो विराजमान है। हमने दोनों पहचान को भुला दिया है। अठारह हजार सात सौ अंठावन चौपाइयों के अवतरित हुए तीन सौ वर्षों से ज्यादा हो गए समय, फिर भी ये समाज Prannath को अक्षरातीत कह रहा है। जिस समाज में परम धाम के गली गली में भ्रमण करने के लिए चितवनी का मार्ग अवतरित हुआ, जिस समाज में नख से सिख तक परम धाम का श्रृंगार युगल स्वरूप का सात बार वर्णित होता है, वह समाज आज भी घंटी घड़ियाल पूजा पाठ में लगा है। अरे भाई करो, लेकिन कुछ देर तो बैठकर अपनी आत्मा के धाम हृदय में उस प्राणेश्वर को निहारो जो हमारी प्राण की नली से भी निकट होता है। लेकिन सारा समाज आज देखिए चालीस लाख का सुंदर साथ है लगभग। चालीस लाख में चार लाख तो क्या, चालीस हजार क्या, मैं समझता हूं चार हजार भी सुंदर साथ बढ़िया से चितवनी करने लगे, निष्ठाबद्ध जिसको कहते हैं, प्रेममयी चितवनी। केवल आंखें बंद कर लेना नहीं, जिनका हृदय रांची के लिए समर्पित है, जिनकी आंखें तरसती हैं कि मेरा प्राणेश्वर कब आएगा, उन गोपियों से पूछिए। एक दो गोपियां नहीं है, छत्तीस हजार गोपियां हैं ब्रज में। कृष्ण मथुरा चले गए हैं, वे सवेरे ही रास्ते पर बैठ जाती हैं और शाम तक टकटकी लगाकर देखते रहती हैं कि मेरा कान्हा इस रास्ते से आएगा। उन बेचारियों को कोई ज्ञान नहीं है, अनपढ़ है सभी छत्तीस हजार। बारह हजार प्रतिबिंब की सखियां हैं, चौबीस हजार कुमारिकाओं के जीवों की सखियां हैं। प्रतिबिंब Veda ऋचाएं हैं, Veda ऋचा बारह हजार है, प्रतिबिंब की चौबीस हजार है। जो पहले की ब्रह्मांड की छत्तीस हजार थी वो तो बेहद में अखंड हो चुकी है, उनकी सुरता परम धाम जा चुकी है। और जो उनके जीव ब्रज में ये सब लिख के कारण में जो ब्रज लीला है, ब्रह्म सृष्टियों के जीव उसमें अखंड, वो महारास में सबलिक के महाकरण में जो महारास हो रही है, उसमें ब्रह्म सृष्टियों के जीव अखंड हो गए, कुमारिकाओं के जीव ब्रज लीला में अखंड हो चुके हैं। अब उनकी सुरता, क्योंकि उनकी इच्छा पूरी करनी थी, उन जीवों की सुरता इस ब्रह्मांड में प्रतिबिंब की सखियों के रूप में आई है। Veda ओं ने बारह हज़ार सखियों का रूप धारण कर लिया है। अब बेहद की इन सखियों को विरह का रस देना है। रांची ने सारा ज्ञान तो हमें दे दिया है, लेकिन इस ज्ञान को पाकर के भी हम मूक बने हुए हैं। हम संसार को बताना नहीं चाह रहे हैं, बताना तो चाहते हैं लेकिन अधूरे मन से। आप सोचिए कि जब मैं सुनता हूँ कि 140 देशों में ब्रह्मा कुमार का, ब्रह्मा कुमारी मत का प्रचार हो गया, तो मुझे बहुत आश्चर्य होता है। इनका ज्ञान नर्सरी क्लास का है और इन्होंने 140 देशों में पहुंचा दिया। क्यों? क्योंकि इनका पैसा ज्ञान के प्रचार में लगता है, ध्यान सिखाने में लगता है। हमारा सारा धन किसमें लगता है? सोने के सिंहासन बनाने में, सोने के कलश चढ़ाने में, सोने की दीवारों को बनाने में। इससे आत्मा की तो जागनी नहीं होगी। सोने में तो भागवत में लिखा है कि माया है। और आप चलिए मंदिरों का अलंकरण कीजिए, लेकिन कुछ ज्ञान भी तो फैलाइए। परम धाम की ब्रह्मवाणी आई है किसके लिए? हमारी आत्मा को जगाने के लिए। इसलिए राज्य के इस तीसरे श्रृंगार में महामती जी की आत्मा कर रही है, Fer Fer Sarup Jo Nirkhiye नैना होई नहीं तृप्त, मोमिन दिल अर्श गया लिखी ताले ए निस्बत। ये कार्य कौन करेगा? लिखी ताले ए निस्बत। हम आत्मा आत्मिक दृष्टि से अपने प्राणेश्वर को देखने का जो सुख का सौभाग्य है, यह केवल परमात्मा को ही प्राप्त होता है, जिनका दिल धनी का अर्श होता है। जीव सृष्टि को मैं सौ साल तक सुनाता रहा हूं कि देखो चितवनी करो, चितवनी करो, साक्षात देखो। एक तो बात होती है, जैसे मैं एक दृष्टांत दे रहा हूं, आप सुंदर साथ इतने बैठे हैं, हो सकता है किसी ने मुझे नहीं देखा हो, मैं आया हूं तो आमने सामने देखने की बात कुछ और है, सुना हुआ प्रसंग कुछ और होता है। आपने वाणी पढ़ा, उसका पाठ किया, वो एक सामान्य सी बात है। आप सेवा पूजा करते हैं, प्रतिदिन कह सकते हैं कि स्वरूप सुंदर संकुल सकोमल, आप तो पाठ कर रहे हैं, लेकिन जो आप पाठ कर रहे हैं उसको साक्षात यदि देख लिया, जैसे वाणी में क्या कहा है, आप स्वरूप भी पढ़ते हैं तो कहते हैं कि निस्दिन ग्रह्य प्रेम सोयुगल स्वरूप के चरण, लेकिन पढ़ते सभी हैं, जीव सृष्टि भी पढ़ती है, निस्दिन ग्रह्य प्रेम सोयुगल स्वरूप के चरण, निर्मल होना यही सो और धाम बनना, लेकिन इसको क्रियात्मक जीवन में कौन लाएगा? केवल परम धाम की ब्रह्म सृष्टि। इसलिए कहते हैं कि लिखी ताले ए निस्बत, यह जो संबंध है, निस्बत का संबंध, जो जिनका मूल संबंध होगा अक्षरातीत के साथ, जिनको तारतम्य ज्ञान का प्रकाश होगा, जिसके हृदय में विरह प्रेम होगा, वही केवल चितवनी के मार्ग पर चल पाएगा। अन्यथा सारा संसार, आप देखिए पूरा गुजरात भाव रखता है, लेकिन कर्मकांड से बाहर निकल नहीं पा-, पाता, गरबे रास की रामतों से बाहर नहीं निकल पाता, क्योंकि लंबे अरसे से यही सिखाया जाता रहा है। और सागर श्रृंगार की कोई बात नहीं बताई गई कि हमारी आत्मा जागृत कैसे हो, हम अपने धाम हृदय में बैठे हुए अपने प्राणेश्वर को कैसे देखें। जब तक हम पंग कर्मकांड की पगडंडियों पर भटकते रहेंगे। मैं ये नहीं कहता कि मंदिर बंद कीजिए, मंदिरों को चलाइए, सेवा पूजा कीजिए, मैं विरोध नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये तो कीजिए कि इसको करते हुए कुछ चितवनी भी कीजिए। आप चितवनी को पूर्णतया किनारे कर देते हैं कि अरे ये तो बहुत कठिन रास्ता है, ये कौन करेगा, ये केवल परमहंसों की चीज़ है। तो परमहंस केवल साधु महात्माओं में भी नहीं आए हैं, गृहस्थों में भी परमहंस हो सकते हैं, परमधाम की आत्मा हो सकती है। अपने जीवन को तो सांचे में ढालने की आवश्यकता है। जैसे कोई गृहस्थ सुंदर साथ 20 वर्ष की आयु में तारतम्य लेता है, उसकी उम्र 80 वर्ष होती है, तो 60 वर्ष तो उसकी आयु में बचे रहते हैं। यदि वो प्रतिदिन 1 घंटे चितवनी करे, मैं ज़्यादा नहीं कहता हूँ, तो 10 वर्षों में तीन, तीन हजार छः सौ पचास घंटे चितवनी हो जाते हैं, और 6 घंटों में छः और 60 वर्षों में अठारह हजार, कम से कम बीस हजार घंटे, बीस हजार घंटे चितवनी घर में बैठे वो कर सकता है। और यदि आप इसको वर्ष में निकाल दीजिए, बीस हजार घंटे यदि होते हैं, और यदि कोई वन में जाकर 10 घंटे चितवनी करता है, तो आप सोचिए कितने वर्ष उसकी साधना के हो जाते हैं।
मेरे कथन का आशय क्या है? यदि सब सुंदर साथ घरों में बैठे बैठे चितवनी का नियम बना लें कि हमें प्रतिदिन कम से कम एक घंटे, दो घंटे नहीं कर सकते, एक घंटे कीजिए। आपके ऊपर गृहस्थ का उत्तरदायित्व है। वैसे तो आप नहीं भी रहेंगे तो आपके घर का काम चलता रहेगा, किंतु आपने ही कंबल को पकड़ रखा है, चिल्ला रहे हैं कि क्या करें, ये कंबल मुझे छोड़ नहीं रहा है, रिक्ष मुझे छोड़ नहीं रहा है। क्योंकि जानबूझ करके आप बोझ लेते हैं कि मेरे बिना चलेगा ही नहीं। जब आप इस दुनिया में नहीं रहेंगे तो आपके घर वाले आपके बिना भी चला लेंगे। बस आपकी स्मृति में एक फोटो टांग देंगे, साल में एक बार याद कर लेंगे कि हमारे पिताजी थे, हमारे दादाजी थे, फिर वे अपनी माया में लिप्त हो जाएंगे। जिनके लिए हाय हाय करते हुए सारी उम्र गृहस्थी गुजार देता है, उसके देह त्याग के बाद उसके घर वाले उसको भुला देते हैं, औपचारिकता में याद रखते हैं। मैं किसी की भावनाओं को आहत नहीं कर रहा हूं, लेकिन ये कड़वा सच है जो हमारा अनादिकाल से है, उसको हम अपना नहीं मानते। सच है, कड़वा सच है। अपना कौन लगता है? जो प्रत्यक्ष में दिख रहा है, और जो दिख रहा है वो तो नश्वर है। चाहे हम बेटे से प्रेम करें, परिवार के किसी सदस्य से प्रेम करें, ये प्रेम कितने दिनों तक चलेगा? कुछ समय के बाद टूट जाएगा। और जैसे हमारे कई संबंधी हैं, उनके भी कोई संबंधी है। हमारा बेटा हो, बेटी हो, उनके हम रिश्ते करेंगे, उनकी अपनी संतानें होगी, उनका मन उसमें भटकेगा। हम मानते रहेंगे कि ये मेरा बेटा है, हमारा बेटा है, सोचेगा कि हमारे भी तो बेटे हैं। हम बहुत बुजुर्ग हो जाएंगे तो जो हमारा बेटा वो भी दादा बन जाएगा, उस समय तो हमारे पास चलने की ताकत नहीं रहेगी। लेकिन यह सोचिए कि यदि हमने सबसे पहले राज्य को स्थान दिया होता कि पहले मेरे राज्य हैं, संसार का काम चलता रहेगा, पहले मुझे सारा काम छोड़कर उठते उठते संसार को देखने से पहले मुझे अपनी आंखें बंद करके जैसे मैं सो रहा था वैसे ही कुछ देर के लिए बैठ जाऊं और बैठ करके सो लूं, आंखें बंद कर लूं, क्या नुकसान होता है? सारे समाज में ये एक प्रक्रिया शुरू हो जाए तो देखिए जागने में कुछ देर नहीं लगेगी। हर कोई अपने धाम हृदय में युगल स्वरूप को बस देखना शुरू कर दे और सबसे पहला प्रेम राज्य को देना शुरू कर दे। मैं ये नहीं कहता हूं कि राज्य के नाम पर आप अपना सारा धन दे दीजिए, सब कुछ छोड़ दीजिए, आप अपना धन अपने पास रखिए, लेकिन अपने हृदय का प्रेम तो राज्य को दीजिए।
राज्य आपके धन के भूखे नहीं है। राज्य के पास अनंत धन है परम धाम का। वहां के एक कण में इस सारी पृथ्वी का जो धन है वो कुछ नहीं मायने नहीं रखता। वहां के एक कण में करोड़ों अरबों सूर्यों का प्रकाश है। एक रंगमहली है अनंत रंगों से, अनंत नगों का बना हुआ। एक माणिक पहाड़ है, पूरा माणिक का ही है, और उसके एक एक थम्बे में पूरा रंगमहल समा जाएगा। आप सोचिए, माणिक पहाड़ के एक कण में इतनी कीमत है कि आप सारे क्षर ब्रह्मांड के सारे हीरे मोती भी उसकी बराबरी नहीं कर सकते। ऐसे राज्य को क्या चाहिए? आपसे कुछ नहीं चाहते हैं, वो तो आपके हृदय का प्रेम देखना चाहते हैं कि आप इस झूठी दुनिया में आने के बाद झूठी दुनिया को ही अपना कैसे समझ बैठे हैं। जो आपका है, सर्वस्व है, आपके हृदय रूपी आंगन में बैठा है, सुंदर साथ उसके लिए कुछ नहीं करना चाहता। लेकिन यदि संसार की तुलना में हम अपने को देखते हैं तो हम लगता है कि हम माया से बहुत अधिक ठगे गए हैं। क्योंकि जो दिख रहा है, जैसे कहावत कही जाती है, कोढ़ में खाज होना या गरीबी में आटा गीला होना। माताएं कोई आटा गुथ रही है रोटी बनाने के लिए, पानी ज़्यादा हो गया, पैसा और नहीं है कि सूखा आटा और खरीद कर लाएं, तो क्या परेशान होकर कहते हैं कि एक तो आटा नहीं था, सारा एक ही बार लगा दिया, अब तो गीला हो गया, रोटी बनेगी नहीं। वैसे ही हम हैं। एक तो हमें परम धाम की चितवनी का मार्ग 1775 से ही बंद कर दिया गया। 1745 तक ठीक चला, 75 तक थोड़ा बहुत चर्चनी का मार्ग चला, उसके बाद बंद हो गया। जो थोड़े बहुत परमहंस थे, छिप छिप कर अपनी चितवनी करते रहे, वाणी का चिंतन करते रहे। उसके बाद जीव सृष्टि जो धर्म के अग्रगण्य पदों को प्राप्त कर ली, उसने निर्देश दे दिया, केवल सेवल पूजा करते रहो, 5 बार तारतम का पाठ कर लो, माया माला फेर लो, बस हो गया, और कुछ करना नहीं है। या रात को नाच कूद लो। परिणाम यह हुआ कि हमारा समाज उसी ढर्रे पर 300 वर्षों से चलते आया है। अब जब किसी को कहा जाता है कि सुंदर साथ जी ये आपका मार्ग नहीं है, तो उसको बुरा लगता है कि परंपरा के विरुद्ध क्यों बोला जा रहा है, हमको क्यों छुड़ाया जा रहा है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये वाणी कह रही है कि लिखी ताले ए निस्बत। इस चौपाई पर ध्यान दीजिए, लिखी ताले ये निस्बत, ये किनके भाग में लिखा है? जिनका मूल संबंध होता है। परम धाम की ब्रह्मसृष्टियों के लिए, सबके लिए नहीं कहा जा रहा है। और सबके लिए कहूंगा भी तो कोई करेगा नहीं। उनको रात भर डंडिया ही खेलना है, रात भर गरबे ही करना है, उनको चिल्लाना है कि देखिए रांची के हम ही प्रेमी हैं।
इसलिए वाणी कह रही है, Fer Fer Sarup Jo Nirkhiye नैना होई नहीं तृप्त, मोमिन दिल अर्श गया लिखी ताले ए निस्बत। मोमिन दिल अर्श गया का तात्पर्य क्या? जिसको देखा जा रहा है वो तो दिल में पहले से ही बैठा है, और वो जो दिल में बैठा है उसी को देखना होता है। परमधाम की आत्मा का अटूट संबंध किससे होता है? उस मूल स्वरूप से। दुनिया के जी जीवों को देखिए, प्रहलाद क्या कहते हैं? उनका पिता मारना चाहता है, हिरण्यकश्यप कहता है कि इस सृष्टि का परमात्मा मैं हूं। प्रहलाद कहते हैं कि नहीं, जो मेरा परमात्मा है वो तुम्हारे अंदर भी है, इस खंबे के अंदर भी है, मेरे अंदर तो अखंड रूप से रहता ही है। आप सोचिए, प्रहलाद एक बालक है, वो कह सकता है कि मेरे दिल में मेरा प्रीतम बसता है। आप तो नहीं कह सकते। आप राजी को कहाँ खोजते हैं? सबको मालूम है, मंदिर में ही तो खोजते हैं ना। चलो राजी वहां बैठे हैं। क्या आपको विश्वास है कि आपके दिल में राजी है? प्रहलाद को मारने के लिए तल, तैयार है, तलवार लेकर खड़ा है हिरण्यकश्यप। प्रहलाद को तारतम्य ज्ञान नहीं मिला है, प्रहलाद अभी बच्चा है, उसने Veda भी नहीं पढ़ा है, ऋषियों मुनियों की संगति में भी ज्यादा नहीं बैठा है, लेकिन भक्ति के बल पर उसको आस्था है कि मेरा भगवान मेरे दिल में रहता है। वाणी में राजी ने कितनी बार कहा है, अर्श तुम्हारा मेरा दिल है, मैं तुम्हारे प्राण की नली से निकट हूं। फिर भी हमको विश्वास नहीं होता। अब तो कम हो गया है। यहाँ से पहले पैदल यात्राएं बहुत निकला करती थी, अब बहुत कम है पहले की अपेक्षा। वो बेचारे महीनों लगा देते थे यहाँ से पन्ना जी जाने में, गुजरात से पन्ना जी जाते थे। ये उस युग की बातें हैं जब संसाधन नहीं हुआ करते थे। आज जितना परिश्रम पैदल यात्रा चलने में करते हैं, परिक्रमा में करते हैं, शांति से बैठ जाइए और अपने प्राणेश्वर को अपने हृदय मंदिर में खोजिए। वो जो प्राण की नली से निकट है, केवल प्रेम की आंखों से देखा जाएगा। आपके हृदय में प्रेम होना चाहिए। प्रेम वह नहीं जो बाहर दिखता है, प्रेम वह है जो के मुख बोले नहीं नयन दे रे रोए। आप तो गाते हैं। इसलिए महामती जी की आत्मा हम सुंदर साथ को एक एक चौपाई से किसी न किसी रूप में सिखापन दे रही है। और जो इस चौपाई का चौथा चरण है उसको हम आत्मसात कर लें कि लिखी ताले ए निस्बत, यह सुख किसके भाग्य में लिखा हुआ है? जिनके मूल संबंध है। यदि मूल संबंध न भी है तो तारतम्य ज्ञान का प्रकाश देकर एक अवसर दिया गया है। जैसे हमारे दांत टूट जाते हैं तो आर्टिफिशियल दांत तो लग ही जाते हैं, उसी तरह से जो कोरा जीव प्रेम की राह अपना लेगा, समर्पण की राह अपना लेगा, अपने हृदय को निर्मल कर लेगा। कोरा से कोरा जीव भी राज्य से निस्बत जोड़कर परम धाम को देख सकता है, पच्चीस पक्षों को देख सकता है, नख से सिख तक राज्य को देख सकता है। भले ही सखियों को न देखे, श्यामा जी को न देखे, लेकिन राज्य को देखने का अधिकार पूरे ब्रह्मांड को है। पच्चीस पक्षों को देखने का अधिकार पूरे ब्रह्मांड को है। इसलिए चितवनी सबके लिए अनिवार्य है, चाहे वो ईश्वरीय सृष्टि हो, चाहे जीव सृष्टि हो, चाहे ब्रह्म सृष्टि हो। लेकिन जब समाज में प्रचलन ही नहीं रहेगा तो होगा क्या? चाहिए निस्दिन हक अर्श में क्या होना चाहिए? प्रतिदिन राज्य को कहाँ होना चाहिए? हमारे अर्श दिल में। हक अर्श का तात्पर्य क्या है? चाहिए निस्दिन हक अर्श में और इत हक खिलवत। देखिए, दो चीजें बात बताइए। चाहिए निस्दिन हक अर्श में, प्रतिदिन राज्य को हमारे धाम हृदय में होना चाहिए। हाँ, वो तो पहले से है, लेकिन प्रतिदिन आप देखिए, जी भर कर देखिए। एक दिन आप कल्पना कीजिए, आप अपने परिवार में रहते हैं, आप पर प्रतिबंध लगा दिया जाए कि आज कोई भी बहन अपने पति से बात नहीं करेगी एक ही घर में, या आप अपने बच्चों को नहीं देख सकते, आपको कितना बुरा लगेगा। घर में महाभारत हो जाएगा कि ये नियम बनाने वाले कौन है। आपने अभी तक में सुना है, जब भैरव सेठ को श्री जी ने कहा कि भैरव, मेरे कहने पर तुम एक महीने के लिए मांस, शराब और नशा छोड़ दो, पर स्त्री का मन छोड़ दो, तो उनकी पत्नी लड़ने के लिए तैयार हो जाती है कि बिना मांस के इनका गुजरान कैसे होगा। ये नए नए महात्मा आ जाते हैं, नए नए कानून बना जाते हैं। एक दिन भी यदि वो मांस नहीं खाते हैं तो उनकी पत्नी लड़ने के लिए तैयार हो जाती है। आप घर में आपका बच्चा है, उसको देखे बिना आप व्याकुल हो जाते हैं, पत्नी से बात किए बिना व्याकुल हो जाते हैं, पत्नी पति से मिले बिना व्याकुल हो जाती है। लेकिन राज्य, राज्य तो सबसे बड़े पराये होते हैं। उनके लिए एक छोटी सी कोठरी में वाणी रख दी होती है, थोड़ा खाने के लिए शाम दोपहर को दे देते हैं, सवेरे दीप धूप बत्ती कर दिए, बेचारे पड़े रहते हैं। वो सोचते हैं कि मुझको इतना ही सही है, चलो एक बार दीपक तो दिखा दिया, कुछ खाने के लिए तो दे दिया। आपके लिए राज्य क्या मायने रखते हैं? एक छोटा सा देवता ही तो है, देवी है, घर के कोने में बैठा रखा है।
आप उसको अपने हृदय के सिंहासन पर बैठाने के लिए तैयार नहीं है। आपके हृदय सिंहासन पर कौन बैठता है आपको अच्छी तरह से मालूम। आपके दिल में आपके संसारिक संबंधी ही तो बैठते हैं जिनके लिए आप जी रहे हैं। आप किसके लिए जी रहे हैं? मैं कड़वी बातें नहीं कहना चाहता, सबको मालूम है। आपका जिससे लगाव है उसके लिए ही तो जी रहे हैं। ये सुंदर साथ को ये बात गांठ बांधनी होगी कि जितना प्रेम हम संसार के पीछे कर रहे हैं उसका दसवां अंश केवल राज्य से कीजिए। मैं ये नहीं कहता कि उनको छोड़ दीजिए। आपको परिवार के सदस्यों से जितना प्रेम है उसका दसवां अंश केवल राज्य से प्रेम कीजिए। आपके 24 घंटे 12 घंटे उनके लिए, तो एक घंटे केवल राज्य के लिए दीजिए। आंखें बंद कर अपने हृदय मंदिर में उनको देखिए। राज्य आपके परिवार के किसी भी सदस्य से अरबों गुना खरबों गुना तो सुंदर है, ये तो मानेंगे आप, और अनंत गुना प्रेम करते हैं। लेकिन आप सुन लेंगे मेरी बातें, कह भी देंगे ठीक है, घर जाते ही वही करेंगे जो पहले से आप करते आए, ये निश्चित है। और ये कड़वा सच है। इस कड़वे सच्चाई को सबको स्वीकार करना होगा। जिस दिन आप ये सोच लेंगे कि हमारे लिए पहले नंबर पर राज्य, एक घंटे के लिए भी याद करेंगे तो सबको भुला देंगे, और हमारे हृदय का पहला प्रेम पाने का अधिकार केवल राज्य को होता है, तो शायद कोई ऐसा नहीं कर सकता कि मेरी आत्मा जागृत नहीं होगी। ये कड़वे सच है। इसलिए राज्य इस दूसरी चौपाई में पुनः संकेत कर रहे हैं, चाहिए निस्दिन हक अर्श में और इत हक खिलवत। एक एक चरण पर गहरा ध्यान, गहराई से ध्यान दीजिए। इत हक खिलवत, आप सोचते हैं कि जब जागने लीला खत्म होगी, परम धाम जाएंगे, खिलवत मूल मिलावे में परात्म से उठेंगे। वाणी क्या कह रही है? चाहिए निस दिन हक अर्श में। ये तो मेरे शब्द नहीं है। चाहिए निस दिन हक अर्श में, इसकी मैंने व्याख्या कर दी। प्रतिदिन आपके धाम हृदय में आपका प्रीतम दिखना चाहिए। और इत हक खिलवत, खिलवत किसको कहते हैं? जाहिर रूप से खिलवत वह है जहां आशिक और मासूक के सिवा कोई दूसरा न हो, जहां राज्य हो, श्यामा जी हो, सखिया हो, संसार ना राजा। बातिनी रूप से खिलवत क्या है? दिली खिलवत है। आशिक के दिल में मासूक होता है, मासूक के दिल में आशिक होता है। राज्य के दिल में सखियां हैं, सखियों के दिल में राज्य हैं। प्रतिदिन आपको खिलवत की अनुभूति होनी चाहिए कि राज्य मेरे दिल में है और राज्य के दिल में मैं हूं। आप बताइए, आप यदि एहसास करते हैं कि राज्य के दिल में मेरा स्थान है, मेरे दिल ही राज्य का है, तो कभी एप्लीकेशन लिखने की आवश्यकता पड़ती है? जैसे सब सुंदर साथ जानते हैं, मैं नाम लेकर नहीं बताऊंगा। आपको अपने ऊपर विश्वास नहीं होता, आप कहते हैं ना कि पुजारी जी मेरी अर्जी राज्य से लगा दीजिए। को, कोई कुछ मांगता है, कोई कुछ मांगता है, मेहर सागर का गोटा पढ़ करके आप किसके लिए मांगते हैं? आप जितनी माताएं बहनें बैठी हैं, क्या अपने पतियों से प्रार्थना पत्र लिख करके कुछ मांगती हैं? क्योंकि आपके घर की मालकिन तो आप स्वयं है, जो चाहे खर्च कर लेती हैं। जी यदि कोई बड़ा खर्च होता है तब पूछती हैं कि मैं करना चाहती हूँ। आप हाथ जोड़कर पूछिए, हाथ जोड़कर साष्टांग लेटकर दंडोत प्रणाम कीजिए, तो आप पति क्या कहेंगे? इसको पहले किसी डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा। इस, अरे भाई तुम कहना हो सीधे ढंग से कह दो, क्योंकि पति आपका है, पति को लगता है पत्नी मेरी है, दोनों में मधुर संबंध है। राज्य से मधुर संबंध नहीं है। राज्य वह है जो हमारी संसारिक कामनाओं को यदि पूरा कर देते हैं तो ठीक है, नहीं तो भोग में भी कटौती हो जाएगी कि क्या फायदा है इतना भोग में खर्च करते हैं, थोड़े से काम में चला लो। लेकिन राज्य कह रहे हैं कि नहीं, यदि जागृत होना है, चाहिए निस्तिन हक अर्श में और इत हक खिलवत। इत का है, वहां नहीं, परम धाम में जब जगेंगे तब। यहाँ प्रतिदिन हमारा दिल धनी का अर्श होना चाहिए, प्रतिदिन हमें खिलवत का सुख लेना है, हमें अपनी आत्मा के धाम हृदय में युगल स्वरूप को देखना है। और युगल स्वरूप के अंदर कौन है? हम हैं। वाणी ये कह रही है, समाज ये नहीं कह रहा है। समाज तो कहेगा अरे तुम गृहस्थी हो, तुमको राज्य थोड़े मिलने वाले हैं, पांच बार माला कर लो, पांच बार तारतम पाठ कर लो, एक माला फेर लो, जैसे वैष्णव करते हैं। दूसरे पंथ के देवी देवताओं को मानने वाले जिस नवधा भक्ति का आश्रय लेते हैं, हमको नवधा भक्ति सिखाई जाती है। तो नवधा से न्यारा कहो चौदह भवन में ना, हम क्यों रटते रहते हैं? नवधा भक्ति हमारी आत्मा का श्रृंगार नहीं है, हमारा श्रृंगार प्रेम लक्षणा भक्ति से होना है। हमारे लिए इन कर्मकांडों का महत्व कोई नहीं है, लेकिन जब तक हम कर्मकांडों का बोझ सिर पर लादे रहेंगे तब तक हमारी आत्मा को कुछ नहीं मिलना है। जैसे आज भी क्या है, गुजरात में ज़्यादा प्रचलन है, किससे कंठी लिया है? अरे भाई कंठी क्या करेगी? ये तुलसी की लकड़ी आपकी आत्मा को जागृत कर देगी क्या? यदि इससे जागनी होनी होती तो वाणी के अवतरण क्यों होता? क्यों चितवनी कराते श्री जी? आप अष्टभर की बीतक देखिए, कभी कहीं वर्णन आता है कि श्री जी ने किसी को कंठी बांधी हो? कहीं भी वर्णन बताइए पूरे बीतक में। तारतम की चौप छह चौपाइयां सुना देते हैं, परंपरा में जो चला आ रहा है, लेकिन किसी को कंठी बांधते हो तो कुछ माना भी जाए। आजकल कंठी का महत्व तो ज़्यादा बढ़ गया। कितनों को कंठी बांधी? जाग कोई विद्वान जाता है तो प्रणामी समाज में क्या पूछा कहा जाता है कि इन्होंने इतनों को कंठी बांधा है।
ये कंठी बांधने से आत्मा की जागृति नहीं होनी है। सबके हृदय में प्रीतम की छवि बसा दीजिए। सबको अटूट ईमान पर, अटूट विश्वास, अटूट प्रेम पर खड़ा कर दीजिए कि हर सुंदर साथ अपने धाम हृदय में अपने प्राणेश्वर की छवि को बसाए रखे। हमारा श्रृंगार किससे है? कामरी पहरी सुहागिन, सुहाग दिया साहेब ने कामरी पहरी सुहागिन। आप देखिए, सुहाग दिया साहेब ने। मुगल काल में क्या हुआ कि मुसलमान जिस भी सुंदर स्त्री को देखते थे, चाहे ब्याही हो या अनब्याही हो, जबरन अपने हरम में रख लेते थे। इसलिए Hindu समाज ने नियम बनाया कि मांग में सिंदूर भरने का। वैदिक काल की परंपरा नहीं है, यह मुगलों के समय से चली है, डर के मारे, ताकि पहचान हो जाए कि इस स्त्री का विवाह हो गया है तो उसको प्रायः कम डर रहता था कि इसका अपहरण करेंगे, नहीं तो जबरन उठवा लेते थे। इसलिए कि जो छोटी उम्र में तभी विवाह होने लगा था, बाल विवाह की परंपरा तभी बढ़ी, मांग में सिंदूर भरने का रिवाज तभी बढ़ा। जब वाणी उतरती है तो क्या कहते हैं, सुहाग दिया साहेब ने पहरे कामरी सुहागिन। सुहाग का चिन्ह क्या है? कामरी। कामरी क्या? काली कामरी रे मुको प्यारी लागे। तो प्रेम रूपी कामरी, प्रेम ही आपकी सुहाग का चिन्ह है। सुहागिन पहरी सुहागिन, प्रेम रूपी कामरी को किस किसने पहना? परमधाम की आत्माओं ने। और सुहाग का चिन्ह क्या है? प्रेम। काली कामरी ही उनकी, उनके लिए सुहाग का चिन्ह है। और वो प्रेम, यदि हम राज्य की शोभा को नहीं देखते तो हमारे अंदर प्रेम कहाँ से आएगा? इसलिए मुझे भी विवश होकर आपको एक कठोर शब्द सुनाने पड़ रहे हैं, क्योंकि ये समाज न जाने कब जगेगा। अब देखिए वाणी क्या कह रही है। होय निमक नन्यारे इन दिल, होय निमक नन्यारे इन दिल, जेती अर्स न्यामत। आप वाणी का पाठ कर जाते हैं। मैंने तो पांच बार भी अब तक वाणी का पाठ नहीं किया होगा। इस सभा में भी हो सकता है सौ से पाठ, सौ से अधिक बार पाठ करने वाले सुंदर साथ होंगे। लेकिन एक एक शब्द को देखिए, एक एक शब्दों के में गहरे जो भाव छिपे हैं उसको हमें ध्यान में रखना होगा। राज जी ने जो Tartam-Vani का प्रकाश किया है, हमारी आत्मा को जगलाने, जगाने के लिए कहा है। क्या कहते हैं? होए निमक न न्यारे इन दिल, जेती अर्श नियामत। परम धाम की निधियां क्या है? मैं पूछूं परम धाम में क्या है तो आप क्या बताएंगे? राज जी श्यामा जी हैं, पच्चीस पक्ष हैं, सखियां हैं, और क्या है? पच्चीस पक्षों में क्या है? राज्य के आठों सागरों की लीला है।
पहला नूर का सागर है, नीर का सागर है, दधि सागर, घृत, मध्य, रस, सर्व रस, सभी सागर हैं। वाणी क्या कह रही है? हो न निमक न न्यारे इन दिल। कौन सा दिल? जिस दिल ने अपने हृदय को धनी का अर्श बनाया। धनी का अर्श तो है, वो पर्दा हटा देना है। यदि आप अर्श वाले को अपने दिल में बसा लेते हैं तो आपका दिल अर्श होता है कि नहीं होता है? देखिए वाणी क्या कहती है, हक इलम जित पहुंचिया तित अर्श हुआ दिल हक। Tartam-Vani का प्रकाश जिसके हृदय में बस जाता है उसका दिल धनी का अर्श हो जाता है। आज आप 10 मिनट भी राज्य को याद करेंगे तो, जब भी आप आंखें बंद करेंगे तो राज्य को तो याद करेंगे, हनुमान जी, गणेश जी, शंकर जी को तो याद नहीं करेंगे। ये किसकी बदौलत? Tartam-Vani की बदौलत। और यदि आप चितवनी करने लगते हैं तो माया का पर्दा भी हट जाता है। आपके शरीर की जो तृष्णाएं होती हैं मन की, सभी समाप्त हो जाती हैं और आप सभी तृष्णाओं से परे हटकर परात्म का श्रृंगार सजकर युगल स्वरूप को अपने दिल में बसाते हैं। उसका परिणाम क्या होता है? चाहिए निस्दिन हकर्ष में और इत हक खिलवत। प्रतिदिन आपके हृदय में जब धनी की शोभा बसने लगती है तो आपको यहीं बैठे बैठे खिलवत का रसपान करने का सौभाग्य प्राप्त होता है। खिलवत का तात्पर्य जाहिरी रूप से मूल मिलावा तो आपको दिखता ही है, आपको लगता है कि मेरे और राज्य के अतिरिक्त कोई कुछ है ही नहीं, मैं जहां हूं मेरा दिल है, मेरे दिल में युगल स्वरूप है। आप राज्य के दिल में प्रवेश करते हैं, राज्य आपके दिल में प्रवेश कर रहे हैं। यह है खिलवत का सुख। और उस आत्मा को विश्वास हो जाता है कि परम धाम की जितनी निधियां हैं, आप राज्य से क्या मांगते हैं? मेहर सागर का गोटा पढ़कर अधिकतर सुंदर साथ क्या मांगते हैं? माया की चीजें ही मांगते हैं। इश्क कोई कोई मांगेगा, इल्म कोई कोई मांगेगा। पांचवें सागर का सुख, छठवें सागर का सुख, चौथे सागर का या तीसरे का कोई कोई सुंदर साथ मांगेगा। अपने दिल में राज्य को कोई बिरला मसा बसाना चाहता है। वो सब कुछ आपके दिल में अपने आप है, क्योंकि आपने अपने अर्श दिल की पहचान नहीं की है, निस्बत के स्वरूप की पहचान नहीं की है। मैं आपको एक छोटा सा दृष्टांत देता हूं। जब सेना का कोई जवान शहीद होता है तो उसकी संपत्ति का सारा अधिकार किसको मिलता है? उसकी पत्नी को।
आप अच्छी, ये बात अच्छी तरह से जानते हैं क्योंकि क्योंकि उसकी अर्धांगिनी ही उस सारे स्वामित्व की अधिकारिणी होती है। जिस अक्षरातीत को आप, आप अपना धाम धनी मानते हैं तो परम धाम की सारी संपत्ति का अधिकार किसको होना चाहिए? आपको ही तो। लेकिन आप भिखमंगे क्यों बन जाते हैं? राज्य से हमारी दुकान चल जाए, राज्य मेरे सागर का गोटा हम पाठ कर रहे हैं, हमारी भैंस ज़्यादा दूध देने लगी, आप क्या मांगते हैं? इसलिए जब मेहर सागर का पाठ करके सुंदर साथ संसार की छोटी छोटी चीज़ें मांगता है तो मुझे बहुत आश्चर्य भी होता है कि सुंदर साथ कब तक सोया रहेगा। हाँ, मेरे ऊपर भी कभी कभी बहुत दबाव पड़ता है तो मैं भी कह देता हूँ कि कर लो, अब मैं क्या करूँ। मैं तो चर्चा में तो कहता हूँ कि मेहर के सागर का स्वरूप समझिए, आप कौन हो, अपनी गरिमा को पहचानिए। ये माया के सुख दुख आते रहते हैं, आते रहेंगे, इसको कभी बंद नहीं किया जा सकता। आप देखिए, देवचंद जी के अंदर श्यामा जी की आत्मा है, उनको गरीबी का कष्ट झेलना पड़ता है। वर्णन किया हक सूरत का, महामती जी की आत्मा कह रही है कि मेरे सुंदर साथ, मैंने अपने प्राणेश्वर अक्षरातीत की शोभा का वर्णन किया है। किसके लिए? ताकि इस सूरत को आप अपने हृदय मंदिर में भी बसा सकें और उसका लाभ ले सकें। अपने प्राणेश्वर को दिल में बसाने का लाभ क्या होगा? पहले आपकी आत्मा जागृत होगी। जागृत होने का सुख क्या होगा? कि परम धाम की जितनी निधियां हैं वो जागृत को ही मिलती है, सोए हुए को नहीं। कोई व्यक्ति सोया हुआ है और उसके पास हीरो की एक पोटली रख दीजिए तो उसका क्या लाभ उठा पाएगा? उसको तो मालूम ही नहीं है, क्योंकि निद्रा में जो व्यक्ति ग्रसित होता है उसमें और मरे हुए में कोई भी अंतर नहीं होता है। तो परम धाम के सुखों का अनुभव कब होगा? जब हम जागृत होंगे। हमको जगाए के देत राजी क्या रहे हैं कि जागृत हुए बिना, जब तक हम जागृत नहीं होते तब तक सतसुख किने लियो न जाए। परम धाम के अखंड सुखों को कोई ले नहीं सकता है। और सागर श्रृंगार का ज्ञान अवतरित हुआ है केवल इसलिए कि हम यहाँ बैठे बैठे परम धाम को अनुभूत कर सकें। जैसे परम धाम में थे, हमें इस संसार में लगे कि हम परम धाम में ही हैं, संसार में नहीं आए हैं। यहीं बैठे बैठे, इतने बैठे घर जागे था, यहीं बैठे बैठे जागने का सुख ले, जागृत जैसा, तब तो हम जागृत कहला सकते हैं। हमें राज्य की शोभा का ही पता नहीं तो किसी भी तरह से हम परम धाम के सुखों का अनुभव नहीं कर सकते। वर्णन किया हक सूरत का, रूह देखा चाहे फिर फिर। अब मेरी आत्मा क्या चाहती है? मैं बार बार नख से सिख तक अपने आराध्य, अपने प्राणेश्वर, अपने प्राण वल्लभ के सुख की शोभा को देखूं।
सागर श्रृंगार का ज्ञान क्यों अवतरित हुआ है? क्योंकि सुंदर साथ इसके बिना अपनी आत्मा को जगा नहीं सकता। सतगुरु धन देवचंद जी सब सुंदर साथ को अखंड ब्रजराज की चर्चा सुनाते हैं, परम धाम की भी लीला का वर्णन करते हैं, लेकिन नख से सिख तक जब तक शोभा का अवतरण न हो और सुंदर साथ उस शोभा को अपने धाम हृदय में बसाए नहीं, तब तक आत्मा की जागृति का कोई प्रश्न ही नहीं होता। निसंदेह ब्रजराज की लीलाओं को याद कीजिए, शिक्षा के लेने के लिए। उनको नाटक करने का समय अब नहीं रह गया। जैसे ये बात कही जाती है कि जो श्री जी को मानते हैं वो तो ब्रजराज को मानते ही नहीं। अरे भाई मानते हैं, लेकिन इस समय ध्यान केंद्रित करना है मूल मिलावे में, न कि ब्रजराज की लीलाओं में। हम ब्रजराज की लीलाओं का अभिनय करने में जो ऊर्जा लगा रहे हैं वह ऊर्जा परम धाम के 25 पक्षों की शोभा को देखने में लगाए। ब्रजराज से हमें सिखापन लेना चाहिए कि ब्रज से में रहते हुए हम सबने एक पल भी कृष्ण के बिना गंवाया नहीं। तो इस जागने के ब्रह्मांड में भी उठते बैठते सुपन सो जागृत दम न छोड़े मासूक को जाके असल की निस्बत, वो स्थिति पैदा करनी है। उस आचरण को लेना है, न कि वहां की लीला को। अब कोई कहे कि उस लीला के में जैसा किया, क्या सबके लिए संभव है कि दही बेचना शुरू करें, वन में जाना शुरू करें? वो तो नाटक हो गया। उसमें सार तत्व क्या है कि एक बार बांसुरी बजती है, सबने अपना घर द्वार क्या अपने प्राण छोड़ दिया। जागने के ब्रह्मांड में शरीर नहीं छोड़ना है, मन से संसार को छोड़ देना है और यहीं बैठे बैठे जागने का सारा सुख लेना है परम धाम की शोभा के रूप में। रांची ने कितना सरल हमारे लिए कर दिया, कितने संसाधन कर दिए, ये हमें नहीं पता। यही अर्श दिल रूह के बैठे सिंगार कर। राजी ने क्या किया है? अर्श दिल रूह के, हमारी आत्मा के हृदय में बैठे सिंगार कर, नख से सिख तक सिंगार सज कर के राजी विराजमान है। सिंगार किया सब दुल्हे वस्त्र या भूखन, अब बखत हुआ देखन का, देखो रूह के खोल नयन अंदर। राजी हर पल हमारे दिल में अष्ट पार चौसठ घड़ी वास कर रहे हैं। आप देखिए, आपके घर कोई अतिथि आता है तो उसके आने से पहले आप तैयारी किए रहते हैं। जब आकर के बैठ जाता है तो कई बार पूछते हैं, कई बार खिलाते हैं, कई बार उसकी आवभगत करते हैं। राज्य आपके दिल में, अभी आपने सुना, सिंगार किया सब दुल्हे वस्त्र या भूखन, अब बखत हुआ देखन का, देखो रूह के नयन अंदर।
देखो रूह के नयनन, अपनी आत्मा के चक्षुओं से देखिए। आपको नहीं कहा जा रहा है कि कुछ सेवा करो, आपको तो यही कहा जा रहा है कि आपका प्राणेश्वर आपकी आत्मा के धाम हृदय में अनंत काल से बैठा है। पर आत्मा के दिल में भी बैठा था और आत्मा के दिल में भी बैठा है। दोनों के बीच में एक पर्दा है और उस पर्दे को हटा दीजिए। भाई, सागर श्रृंगार की चर्चा में कम से कम शांति बनाए रखिए।
पीछे बंद करवाओ ना।
जब तक आप अपनी आत्मा के धाम हृदय में अपने प्राणेश्वर को जी भर कर नहीं देखेंगे, तब तक आशा मत कीजिए कि आपकी आत्मा जागृत होगी। मैंने संसारिक दृष्टांत से भी बताया कि आपके घर कोई अतिथि आता है तो कितनी बार उससे पूछते हैं, कोई तकलीफ तो नहीं, ये खिलाऊं ये खिलाऊं। क्या 24 घंटे में सुंदर साथ के पास इतना भी समय नहीं है कि एक घंटा, आधे घंटे, मैं कहता हूँ एक घंटा नहीं करते, आधे घंटा तो कीजिए, कोई पहाड़ नहीं टूट पड़ेगा, आप कंगाल नहीं हो जाएंगे। लेकिन सब अधिकतर का कहना होता है कि काम का बहुत जोर पड़ रहा है, कोई देखने वाला नहीं है, इसलिए मैं अभी समय नहीं दे सकता। आप सोचिए किसके लिए कर रहे हैं। आप सोने के घंटे में से भी आधा घंटा कम कीजिए, लेकिन कीजिए, चाहे विद्यार्थी हो चाहे कोई भी, ये बहाना नहीं चल सकता। यदि विद्यार्थी भी आधे घंटे चितवनी करता है तो अपनी निद्रा में से एक घंटे कम कर देगा तो उसके शरीर पर कोई गलत असर नहीं पड़ेगा, उसकी बुद्धि और परिमार्जित ही होगी। घर, जिस घर में हर सुंदर साथ, बच्चा, बूढ़ा, युवा सभी राज्य को दिल में बसाएंगे, उस परिवार में सुख शांति रहेगी। अन्यथा अरबों रुपया का धन होगा, वो नकारात्मक चिंतन में गलत दिशा में जाने के कारण परिवार में हमेशा लड़ाई झगड़े होते रहेंगे, कभी सुख शांति नहीं हो सकती। इसलिए यदि आप लौकिक सुख शांति भी चाहते हैं तो अपने हृदय में अपने आराध्य को बैठाइए, अपने प्राणेश्वर को बैठाइए। आप, आपका प्राण प्रीतम संपूर्ण श्रृंगार के साथ आपकी आत्मा के धाम हृदय में अनंत काल से बैठा है, अनादिकाल से बैठा है और अनंत काल तक बैठा ही रहेगा। जागने के ब्रह्मांड में एक पर्दा है, परम धाम में कोई पर्दा नहीं था, साक्षात देखते थे। अब इस माया के पर्दे को हटा दीजिए। माया का पर्दा क्या है? पिंड और ब्रह्मांड का ही तो पर्दा है। पिंड ब्रह्मांड का पर्दा कैसे हटेगा? आप स्थिर होकर बैठ जाइए, पिंड का पर्दा हट जाएगा। ब्रह्मांड का पर्दा कैसे हटेगा? आपके मन में सूक्ष्म रूप से ब्रह्मांड है, उस ब्रह्मांड को हटा दीजिए, मन को शांत कर लीजिए और राज्य के प्रेम की तरफ उन्मुख कर दीजिए। आपका मन केवल राज्य को देखने की इच्छा करे और इच्छा करते करते उसमें खो जाएगा तो ब्रह्मांड भी हट जाएगा। कितना सरल तरीका है। एक बार साईं बुल्ले साहब प्याज बो रहे थे, किसी ने पूछा कि रब दा की पाना?
परमात्मा को कैसे पाया जाता है? साईं बुल्ले शाह कहते हैं कि तुझे दिखाई नहीं दे रहा है, मैं वहां से प्याज उखाड़ रहा हूं, यहां तो लगा रहा हूं, यही तुझे करना है। इधर से मन को हटाकर उधर कर दो, बस इतनी सी बात है। आप संसार से मन हटाकर कुछ समय के लिए राज्य के नख से सिख तक की शोभा में लगा दीजिए। चरणों को देखिए, मुखारबिंद को देखिए, गले को देखिए, हृदय कमल को देखिए, अंगुलियों को देखिए, बस देखिए आपके हृदय से माया हटनी शुरू हो जाएगी। जो माया का आवरण आपके और राज्य के बीच में दूरी बनाई हुई था, पर्दा तो ही करत है अंतर न आड़े नूर। अब तारतम्य ज्ञान का उजाला हो गया है। सुंदर साथ को जगने के लिए अपनी आत्मा का प्रेम कुछ समय के लिए परिवार से हटाकर, संसार से हटाकर केवल राज्य के लिए केंद्रित कीजिए, फिर देखिए आपको कितना अखंड सुख मिलता है। मेरी ये आवाज़ यूट्यूब के माध्यम से सारे संसार में पहुंचेगी, मैं जानता हूँ, और मुझे कई बार विवश होकर कठोर शब्दों में कहना भी पड़ता है, लेकिन अब कहने के अतिरिक्त कोई चारा नहीं रह गया है, क्योंकि सागर श्रृंगार की जो की चर्चा करते समय मैंने चितवने के लिए प्रेरित बार बार किया है, और जब तक सुंदर साथ जगेगा नहीं तब तक मेरा कर्तव्य भी पूरा नहीं होगा। मैं जानता हूँ कि परंपराओं के विरुद्ध बोलने का परिणाम क्या होता है, लेकिन मुझे कोई चिंता नहीं। यदि मुझे कटुवचन कोई हजार बार भी कहे तो भी मैं उसके लिए शुभकामना ही करूँगा, लेकिन कहूँगा तो जरूर कि जब तक कोई अपनी आत्मा के हृदय में युगल स्वरूप को नहीं बसाएगा, कर्मकांडों को ही सर्वोपरि रहेगा, तब तक उसकी आत्मा के जागृत होने का प्रश्न ही नहीं है। तब तक कोई उसको यहीं बैठे बैठे खिलवत का सुख नहीं दे सकता, वहदत का सुख नहीं दे सकता। जब अर्शदिल में परम धाम की सारी निधियां हैं तो अर्शदिल में उन निधियों को हम क्यों न प्राप्त करें, और ये प्राप्त होगी केवल चितवनी से। राम जी।